Jeet TV देखने वालों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Thank you so very much for subscribing my channel, for watching my videos, for good comments. Your suggestions and comments are welcome. Immigration related videos के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कैनेडियन इमिग्रेशन रिलेटेड क्वेरीज के लिए आप मेरी वीडियोस देख सकते हैं और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी मैं नए वीडियोस अपलोड करूं तो आप उन्हें देख सकें। Thank you so very much. जैसे मैं आपको ये बताती हूँ कि एसपीपी प्रोग्राम था, जो स्टूडेंट प्रमोशन प्रोग्राम था, जो जिसमें six band not less than five point five in each module और एक सेमेस्टर की फ़ीस के साथ आपको तकरीबन फोर्टी थ्री इंस्टीट्यूट्स में जो कॉलेजेस हैं कनाडा के, उसमें आप स्टडी परमिट पे जा सकते थे। उस एसपीपी प्रोग्राम को अपग्रेड करके अब SDS प्रोग्राम बना दिया गया है, जिसके तहत आपको ईच मॉड्यूल आईएल्ट्स में सिक्स बैंड लेके आने पड़ेंगे, not less than six in each module. तो उसी के तहत एक और बहुत बड़ा चेंज हुआ है। जैसे आप एक सेमेस्टर की फ़ीस पे करके वीज़े के लिए अप्लाई करते थे और आपको वीज़ा मिलता था, कनाडा जाने के बाद आपको नेक्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस पे करनी पड़ती थी। इसके अंतर्गत आपको करना क्या होगा, अब इंडिया से ही पूरे साल की, मतलब दोनों सेमेस्टर की फ़ीस आपको पे करके ही वीज़ा मिलेगा और एक साल का आपका जो जीआईसी है वो वहाँ पे आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा, जो टेन थाउजेंड कैनेडियन डॉलर्स होते हैं। उसी हिसाब से जो है आपको, अगर आप स्टडी के लिए जा रहे हैं SDS प्रोग्राम में या फिर आप किसी भी प्रोग्राम में जाना चाहते हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स को मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप जब भी कॉलेज चूज़ करें, जब भी अपना कोर्स चूज़ करें, बहुत ही उसमें अपना ख्याल रखें कि आपको उस कोर्स से क्या बेनिफिट होने वाला है, उस कोर्स की कनाडा में क्या वैल्यू है कि जब आपकी स्टडी कंप्लीट हो तो क्या आपको वहाँ पे पीआर मिल सकती है या नहीं मिल सकती, या फिर जिस कॉलेज में आप एडमिशन ले रहे हैं, जिस कॉलेज में आप एक साल का खर्चा और एक साल की फ़ीस और कनाडा में जाके रहेंगे तो तकरीबन तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार का जो कैनेडियन डॉलर का आपका खर्चा है, एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, आपकी करियर अपॉर्चुनिटी है। ये अपॉर्चुनिटी आपको क्या सजेशन करेगी, आगे किस पैथ में लीड करेगी, क्या वहाँ पे सचमुच आपका करियर है या आपका करियर नहीं है। अगर आप स्टडी परमिट के लिए SDS प्रोग्राम में जा रहे हैं तो ये तो वैसे जो इंस्टीट्यूट्स हैं जो अभी SDS के अंदर हैं, DLi रजिस्टर्ड है, फिर भी आप कैनेडियन सीआईसी की वेबसाइट में जाके स्टडी ऑप्शन को क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि जिस कॉलेज से आपको ऑफ़र लेटर आ रहा है या जो कॉलेज आपको ऑफ़र कर रहा है ऑफ़र लेटर और स्टडी के लिए जो कोर्स कर दे रहे हैं, वो एक तो वो चेक कर लीजिए वहाँ पे आपकी डिमांड क्या है, और दूसरा ये चेक कर लीजिए क्या ये DLi रजिस्टर्ड है, डेजिग्नेटेड लर्निंग इंस्टीट्यूट, कि इसे वहाँ पे परमिशन है या नहीं है, कि ये प्राइवेट तो नहीं है। अगर DLi है तो उसमें कोई भी टेंशन की बात नहीं है। दूसरी जो बात है कि जिस कॉलेज में आप जा रहे हैं, जिसमें आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि एक साल का तो कोई ऑप्शन है नहीं है, दो ही साल आपको पढ़ना पड़ेगा। तो दो साल स्टडी करने के बाद post study work permit P S W P की परमिशन है। जिस कॉलेज में आप जा रहे हैं पढ़ने, उस कॉलेज को आपकी स्टडी के बाद काम की परमिशन है या नहीं है। क्योंकि अगर आपको पोस्ट स्टडी वर्क की परमिशन है तभी आपका कनाडा में स्टडी करने का फ़ायदा है, तभी आप वहाँ पे सेटलमेंट के बारे में सोच सकते हैं, अदरवाइज़ आप नहीं सोच सकते। क्योंकि एजेंट्स ने जो किया था प्राइवेट कॉलेजेस की वजह से, जो अभी इतना ज़्यादा वीज़ा रिजेक्शन हुआ है कि एसपीपी के अंडर बहुत सारे कॉलेजेस के जो है रिजेक्शंस हुए हैं एंड बहुत सारे बाकी भी रिजेक्शन हुए हैं, उनका रीज़न यही था कि बैंड पाँच थे और इंग्लिश के कोर्स के साथ किसी भी तरीके से प्राइवेट कॉलेजेस में जो है स्टूडेंट्स चले गए हैं और वहाँ जाने के बाद उनको ये पता चला कि जिस कॉलेज में वो पढ़ रहे हैं वहाँ पे उन्हें पढ़ने के बाद पोस्ट स्टडी वर्क परमिट की परमिशन ही नहीं है, वो कॉलेज DLi रजिस्टर्ड ही नहीं है और उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। इसलिए भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जो है कॉलेज स्किप किए, कॉलेज चेंज किए, अपने स्टडी को ड्रॉप आउट किया, बहुत कुछ हुआ। तो उसी चीज़ को एक लीगलाइज करते हुए कि स्टूडेंट्स के साथ भी धोखा ना हो और उन्हें काम भी मिले और पोस्ट स्टडी वर्क परमिट भी मिले। क्योंकि अगर आप ये सोच के जाते हैं कि आपको वहाँ पे काम की परमिशन है, जैसे कि कंसल्टेंट्स या फिर एजेंट्स पब्लिसिटी करते हैं, study study work and settle in Canada, इनका जो ऑप्शन है कि आप स्टडी करेंगे, स्टडी के साथ आपको 20 घंटे की परमिशन होगी। कनाडा का जो वेज रेट है टेन पॉइंट नाइन डॉलर्स है और अगर आप कट कुट के आपको दस डॉलर या नाइन पॉइंट थ्री ज़ीरो या फाइव ज़ीरो डॉलर्स हाथ में मिलते हैं, तो उसमें क्या आप सर्वाइव कर सकेंगे या नहीं सर्वाइव कर सकेंगे? क्योंकि जब आपके हॉलीडेज़ होंगे तभी आप पूरा काम कर सकेंगे। ड्यूरिंग स्टडी आपको ट्वेंटी आवर्स की ही परमिशन है। तो ये सारी चीज़ें आप सोचें, क्योंकि हर एक कंट्री में ट्वेंटी आवर्स की ही परमिशन है। एजेंटों के झूठी बातों में आप मत जाइए, अपना करियर खुद प्लान कीजिए। आपके करियर में आपके पेरेंट्स की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, जो कि एक साल तक इन्वेस्टमेंट अगर पेरेंट्स कर देते हैं, अगर तीस बत्तीस हज़ार डॉलर भी है तो तकरीबन सोलह लाख रुपया होता है, जो कि बहुत बड़ी रकम है, कोई छोटी मोटी बात नहीं है। बाकी का अगले साल का और बाकी का जो करना है वो आपको अरेंज करना है। तो आप वहाँ जाकर डिप्रेशन में ना जाएं, स्ट्रेस पे ना आएँ, ये अपने आप को पहले से ही डिसाइड कर लें, क्योंकि आपके अलावा भी वहाँ पे लाखों स्टूडेंट्स हैं जो काम कर काम भी करेंगे और काम भी देना पड़ेगा और वेज रेट दस डॉलर से सात आठ डॉलर भी हो जाएगा।
मतलब गवर्नमेंट रेट नहीं, आपको कैश इन हैंड पे काम करना पड़ेगा या कुछ ऐसा काम करना पड़ेगा जिससे आपको पैसे कम मिलेंगे और काम उतने ही घंटे करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आप डिसाइड कर लें। मैं नहीं चाहती कि आप मासूम होकर आप चीट हो जाएँ, क्योंकि बहुत सारे नॉर्थ इंडियन स्टूडेंट ट्वेल्थ के बाद ही चले जाते हैं कनाडा या फिर ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए। तो उनके लिए ये एक मेरी रिक्वेस्ट है कि जो भी आप करना चाहते हैं वो आप सोच समझ के करें। आपकी कोर्स कौन से अच्छे कोर्स हैं, कनाडा में किन कोर्सेज़ की वैल्यू है और वो कोर्सेज़ क्या आपकी स्टडी को लिंक्ड हैं, क्या आप उन्हें समझ सकेंगे? क्योंकि इंडिया की स्टडी और इंडिया का स्टडी पैटर्न है कि कॉलेजेस और स्कूल्स में ही सारा कुछ पढ़ाते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, होमवर्क देते हैं, टेस्ट होते हैं। इंटरनेशनल स्टूडेंट स्टैंडर्ड ये है कि वहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया जाएगा और उसके अलावा आपको असाइनमेंट बनाने पड़ेंगे हर एक टॉपिक पे और साथ में आपको खाना बनाना पड़ेगा, साथ में आपको काम करना पड़ेगा। अगर आप असाइनमेंट्स में फ़ेल हो जाएंगे तो आपको प्रमोशन नहीं मिलेगा, मतलब आप नेक्स्ट सेमेस्टर में फ़ेल हो जाएंगे, तो स्किप कैसे करेंगे और मैनेज कैसे करेंगे? तो ये एक सिस्टम है, आप सीख कर जाएं जब भी आप इंडिया से जाएं कि हमारा इंडियन सिस्टम और Canadian education system assignment based है। आपकी नॉलेज असाइनमेंट से वो लोग चेक करेंगे कि आपने कितना सीखा एंड आप कितना टाइम स्टडी को देंगे, असाइनमेंट्स को देंगे, जॉब को देंगे और अपने घर में खाने पीने को देंगे। ये सारी चीज़ें सोच के जाएं एंड वहाँ पे आप कैसा बिहेव करेंगे सोशली, इस चीज़ पे भी कंट्रोल करें, क्योंकि हमारे ही बिहेवियर की वजह से डे बाय डे कानून जो है स्ट्रिक्ट होते जाते हैं और हम फिर बाद में सिटीजन्स के साथ लड़ते हैं कि ये हमें चाहते नहीं कि हम आएँ। एक्चुअली तो जो स्टूडेंट्स पहले चले गए हैं और जो दूसरे आ रहे हैं हर साल, हर सेमेस्टर में, तो वो एक कंपटीशन हो जाता है। कोई भी नहीं चाहता कि कोई नया आदमी आके उनका काम छीने, उनकी जॉब छीने, उनके उनके साथ कंपटीशन करे। तो इस बात से ये जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स अवॉइड करनी पड़ेंगी, क्योंकि आना भी सभी को है, रहना भी सभी को है, काम भी सभी को करना है और सेटल भी सभी को होना है। तो इस फंडे को और कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लिकेटेड ना करें, अपनी ज़िंदगी आराम से जिएं और दूसरों को भी आराम से जीने दें। Thank you so very much for watching. Have a good day.